Good morning everyone. तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जो शॉर्ट टाइप के बी क्वेश्चन, बी सेक्शन के जो क्वेश्चन है जो CSIR या अदर एग्जाम्स जैसे GIC, TGT, PGT इन सब एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है इसमें बोल रहा है match the list one with list two and select the correct answer using the code given below the list. ठीक है, तो यहाँ पे एक लिस्ट वन दिया हुआ और एक लिस्ट टू दिया गया। इसमें हमें क्या करना है, मैचिंग कराना है। तो देखो यहाँ पर है ओकाजाकी फ्रेगमेंट। तो आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए कि जब डीएनए का रिप्लिकेशन होता है तो वहाँ पर ओकाजाकी फ्रेगमेंट बनते हैं। ठीक है, ओकाजाकी फ्रेगमेंट कुछ इस तरह के फ्रेगमेंट बनेंगे, इनको बाद में जो है वो डीएनए लाइगेज जोड़ने का काम करता है। तो डीएनए रिप्लिकेशन से रिलेटेड है कौन, ओकाजाकी फ्रेगमेंट। तो यानी कि डी का हो जाएगा सेकंड। तो अब इस देखो एक शॉर्ट ट्रिक होती है क्वेश्चन को निकालने की। अब यहाँ पर देखो डी का सेकंड केवल थर्ड ऑप्शन में जा रहा है, तो इस तरह से हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो कौन सा होगा, थर्ड होगा। लेकिन हम अपने कंफर्मेशन के लिए इसको बाकी ऑप्शन भी मैच करा लेते हैं। तो देखो आरएनए पॉलीमरेज जो है वो ट्रांस आरएनए पॉलीमरेज जो है वो ट्रांसक्रिप्शन में पार्टिसिपेट करता है। ठीक है, तो यहाँ पर ट्रांसक्रिप्शन तो कहीं दिया नहीं है, तो बाकी के ऑप्शन जरा देखते हैं। अमाइनो एसाइल टीआरएनए, तो जो अमाइनो एसाइल टीआरएनए है ये टी आर जो अमाइनो एसिड है उसको लेकर आता है प्रोटीन सिंथेसिस में। तो अमाइनो एसिड टीआरएनए रिलेटेड है किससे, ट्रांसलेशन से। तो बी का हो गया फर्स्ट। तो यहाँ पर देखो बी का फर्स्ट इसी ऑप्शन में दिया है, बाकी किसी ऑप्शन में बी का फर्स्ट नहीं है। तो इस तरह से हम मैच कर पाएंगे कि हमारा जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा है, फर्स्ट है। तो इस तरह से ए का हो जाएगा टर्मिनेशन जो है जीटीपी डिपेंडेंट रिलीज, यानी कि ए का हो जाएगा हमारा क्या, थर्ड। और जो हमारा ये ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है ये हो जाएगा हमारा सी का फोर्थ, आरएनए पॉलीमरेज। ठीक है, तो इस तरह से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि which of the following is not an application of PCR. तो जो पीसीआर जो होता है उसमें क्या होता है कि हम एक डीएनए टेम्पलेट लेते हैं, उसकी कई सारी कॉपीज बनाते हैं। ठीक है, तो इसके जो एप्लीकेशन है वो इसके द्वारा हम पेरेंटल डायग्नोसिस कर सकते हैं, मतलब जो बच्चा है उसके रियल पेरेंट्स कौन है वो पता कर सकते हैं, कोई पैथोजन है उसकी डायग्नोसिस करते हैं, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग कर सकते हैं। लेकिन जो डीएनए रिपेयर है ये हम पीसीआर द्वारा नहीं कर सकते। ठीक है, जो पीसीआर होता है, जब पीसीआर किया जाता है तो बहुत सारे गलत न्यूक्लियोटाइड लगने के चांसेस भी होते हैं, तो डीएनए डैमेज तो हो जाता है वहां पे, यानी कि गलत बेस पेयर तो जुड़ जाता है लेकिन डीएनए रिपेयर नहीं होता। तो इसमें पूछा गया था not an application, तो डी ऑप्शन जो है वो हमारा सही आंसर है कि जो डीएनए रिपेयर है वो इसका एप्लीकेशन नहीं है। ठीक है, उसी तरह से थर्ड क्वेश्चन में पूछा गया है Rho factor involve in transcription of DNA of RNA molecule. जब देखो क्या होता है, जब डीएनए मॉलिक्यूल है ये डीएनए से जब हम एमआरएनए बनाएंगे तो इसका जब टर्मिनेशन होता है तो वहां पर दो तरह से टर्मिनेशन होता है। एक होता है हमारा रो डिपेंडेंट जिसमें रो प्रोटीन इन्वॉल्व होती है, और दूसरा होता है रो इंडिपेंडेंट जहां पर intrinsic hair pin loop structure बनता है जिसके द्वारा क्या होता है, टर्मिनेशन होता है। तो यहाँ पर बोला गया है कि जो रो फैक्टर इन्वॉल्व हो रहा है वो क्या है, ठीक है। तो जो रो जो होता है वो एक प्रोटीन होती है। तो यहाँ पर जरा ऑप्शन देखिए आप, पहले में बोल रहा है न्यूक्लियोटाइड, दूसरे में मेटालिक आयन, तीसरा हार्मोन, चौथा प्रोटीन। तो यानी कि जो रो फैक्टर है वो हमारा क्या है, एक प्रोटीन है, जो कहाँ इन्वॉल्व हो रहा है, जो डीएनए से आरएनए का ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है उसमें टर्मिनेशन जब होता है तो रो फैक्टर प्रोटीन जो है वो इन्वॉल्व होती है। चौथे क्वेश्चन में कह रहा है which of the following is called amber. तो देखो ये जो हमारे यहाँ पर दिए हुए हैं ये हमारे हैं जो टर्मिनेशन कोडॉन होते हैं। तो ये तीन तरह के हैं, पहला है हमारा यूएजी, यूजीए और यूएए। तो जो यूएजी है इसको हम लोग अंबर बोलते हैं, ठीक है, और यूजीए है इसे हम लोग ओपल बोलते हैं, और यूएए को हम लोग बोलते हैं और। तो इसमें जब हमसे पूछा गया है, कह रहा है कि अंबर कौन सा है, तो जो हमारा यूएजी है ये हमारा क्या है, अंबर है। तो यहाँ पर देखो, देखो करेक्ट आंसर जो है वो हमारा यूएजी, यानी कि सी ऑप्शन हमारा करेक्ट है और ये बाकी के ऑप्शन हमारे नहीं है। तो अंबर, ओपल और और, UAG, UGA, UAA, amber, opal, और, ठीक है। तो ये हमारा फोर्थ क्वेश्चन हो गया। अगले क्वेश्चन को हम जरा डिस्कस करें। तो कह रहा है in Griffith experiment of transformation virulent strain is called. तो जो ग्रिफिथ एक साइंटिस्ट थे उन्होंने क्या किया था, ट्रांसफॉर्मेशन जो, जो जो होता है बैक्टीरिया में ट्रांसफॉर्मेशन उसको परफॉर्म किया था। और यहाँ पर इन्होंने दो स्ट्रेन लिए थे, एक स्ट्रेन को नाम दिया था एस स्ट्रेन और दूसरा था इनका आर स्ट्रेन। एस मतलब होता है स्मूथ और आर इक्वल टू होता है रफ, ठीक है। तो जो इनका एस स्ट्रेन था ये वायरुलेंट स्ट्रेन था जो मतलब डिजीज कॉज कर पा रहा था, और जो आर स्ट्रेन था वो नॉन वायरुलेंट था। तो यहाँ पे पूछा गया है कि transformation virulent strain is called, तो वायरुलेंट स्ट्रेन को हमने क्या नाम दिया था, एस स्ट्रेन। तो इसका हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखें, the genetic code is called degenerate code because. तो जो जेनेटिक कोड होते हैं वो डिजनरेट होते हैं, मतलब एक कोडॉन जो होता है वो एक से अधिक अमाइनो एसिड को कोड कर सकता है, ठीक है। इसका मतलब वो one codon has one meaning नहीं, more than one codon has the same meaning. यानी कि जैसे मान लो इसको हम एग्जाम्पल के रूप में ऐसे समझें कि जैसे हमारे पास मान लो तीन कोडॉन है, पहला जो हो गया हमारा U C G, U G C and A U G, ठीक है। ये तीनों मिलकर के मान लो किसी एक अमाइनो एसिड, मान लो एक्स अमाइनो एसिड को कोड कर रहे हैं, ठीक है। तो more than one codon has same meaning, यानी कि मोर देन वन, जैसे यहाँ पर तीन कोडॉन है, ठीक है, लेकिन ये एक अमाइनो एसिड को कोड कर रहे हैं, तो इसी कंडीशन को हम लोग नाम देते हैं क्या, कोडॉन is degenerate. जो कोडॉन डिजनरेट है इसे हम लोग कोडॉन रिडंडेंट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कोडॉन रिडंडेंट।
ठीक है, तो इसका जो सही आंसर जाएगा वो हमारा सेकंड होगा, more than one codon has the same meaning. यानी कि यहाँ पर देखो तीन कोडॉन थे लेकिन ये किसी एक पर्टिकुलर अमाइनो एसिड को कोड कर रहे थे, तो इसे हम लोग नाम देते हैं क्या, कोडॉन डिजनरेट। अगला क्वेश्चन है Watson and Crick model of the DNA is. तो जो वॉटसन एंड क्रिक का जो मॉडल था उसे हम लोग ने B type of DNA model बोला था। ठीक है, अगला क्वेश्चन में देखते हैं कि which of the following codon usually code for valine but can also code for formylated methionine as initiator codon. तो जनरली क्या होता है सेल में ए यू जी, यहाँ पे थोड़ा उल्टा लिख गया है, यहाँ पर ए यू जी होना चाहिए। ठीक है, तो जो ए यू जी जो होता है वो eighty, eighty four percent time, ठीक है, 84 या 83 इतने परसेंट तक ये होता है कि हो सकता है कि हमेशा यही जो है इनिशिएशन कोडॉन ए यू जी हो, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जो जी यू जी जो होता है वो इनिशिएशन कोडॉन की तरह वर्क कर सकता है जो हमारे बैक्टीरियाज होते हैं या प्रोकैरियोट्स होते हैं उनमें। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर जाएगा वो हमारा फर्स्ट जाएगा। जी यू जी भी कभी-कभी as a initiator, initiator codon code कर सकता है, लेकिन जी यू जी मेनली जो है वो कोड करता है किसको, वैलिन को। तो इसका जो हमारा सही आंसर है वो हमारा जी यू जी यानी कि ऑप्शन फर्स्ट है। अगला क्वेश्चन हम देखें, which of the following is not a termination codon during protein synthesis. तो अभी हमने पीछे डिस्कस किया था कि जब टर्मिनेशन कोडॉन की बात करें तो तीन टर्मिनेशन कोडॉन थे, यू ए जी, यू जी ए और यू ए ए। लेकिन यहाँ पर जो यू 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 है ये हमारा टर्मिनेशन कोडॉन नहीं है, तो यहाँ पर पूछ रहा था not a termination codon, तो यानी कि हमारा करेक्ट आंसर जो है वो हमारा फोर्थ है। The most stable R R N A, sorry the most stable R N A in the animal cell is. तो एनिमल सेल में यहाँ पर चार तरह के आर एन ए दिए हैं, T R N A, M R N A, S R R N A और आर आर एन ए। तो यहाँ पर जो हमारा सबसे स्टेबल होता है जो एनिमल सेल में आर एन ए होता है वो हमारा आर आर एन ए होता है, इसे हम लोग राइबोसोमल आर एन ए भी कहते हैं। In genetic code a codon represent which of the following segment. तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए हैं इसमें इसको ऐसे समझो कि जो एक कोडॉन होता है वो तीन न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बना होता है, जैसे यू ए जी, तो यहाँ पर तीन न्यूक्लियोटाइड हैं। तो इसका जब हम सही आंसर देखें तो जो हमारा हो जाएगा a set of three bases. तो इसका जो करेक्ट आंसर है हमारा बी आंसर। एक जेनेटिक कोड जो होता है वो तीन न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बना होता है या थ्री बेसिस का बना होता है। अगला क्वेश्चन बोल रहा है albinism occur due to one of the following reason. देखो एल्बिनिज्म जो है वो एक डिजीज है, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो ह्यूमन बॉडी है उसका जो कलर जो होता है वो एकदम व्हाइट कलर के पर्सन दिखाई देने लगते हैं, ठीक है। तो इसकी दो कंडीशन हो सकती हैं। हमारी जो स्किन का कलर होता है वो मेलानिन पिगमेंट की वजह से होता है, जिस इंडिविजुअल में मेलानिन का नंबर जितना ज्यादा होगा उसका कलर उतना ही मतलब ब्लैक की तरफ होगा, ब्राउन हो सकता है, और जिसमें मेलानिन का अमाउंट जितना कम होगा वो उतना ही गोरा होगा। ठीक है, तो दो कंडीशन हो सकती है, या तो उसमें जेनेटिक डिसऑर्डर हो जाए या तो दूसरा क्या हो, मेलानिन का जो कमी हो जाए। ठीक है, तो एल्बिनिज्म हो जाएगा। अगर एल-, एल्बिनिज्म हो रहा है तो यानी कि मेलानिन उसमें बहुत कम हो गया है, तभी उसका कलर कैसा हो गया, व्हाइट की तरफ शिफ्ट हो गया है। अगर मेलानिन बढ़ जाएगा तो उसका कलर डार्क की तरफ शिफ्ट होगा। तो इसका जो है वो जो आंसर जाएगा सही, उसमें दोनों कंडीशन हो सकती हैं, या तो जेनेटिक डिसऑर्डर हो सकता है या फिर क्या हो सकता है, लैक ऑफ मेलानिन। तो इस तरह से हमारा इसका जो सही आंसर है वो हमारा फोर्थ आंसर है। तो आज इसमें हमने जो बी सेक्शन में जो मेनली क्वेश्चन आ सकते हैं, जो कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछा सकता है, वो हमने डिस्कस किए हैं। इसी तरह से हम लोग मिलते रहेंगे इसी तरह के शॉर्ट क्वेश्चन के साथ में। धन्यवाद।